नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आज हम बात करेंगे नींबू और काली मिर्च को एक साथ अगर आप लेते हैं तो आप बहुत सारी बीमारियों को खुद से दूर भगा सकते हैं, अपने स्वास्थ्य को बेहतर बना सकते हैं। नींबू में आप जानते हैं कि विटामिन सी होता है, इसके अलावा पी ऑक्सीडेंट भी होता है। काली मिर्च खुद ही किंग ऑफ स्पाइस कही जाती है। ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी बॉडी के लिए बेहद अच्छी होती हैं और सर्दियों का मौसम आने वाला है, इसमें तो काली मिर्च आपके लिए एक महा औषधि के रूप में कार्य करती है। आइए जानते हैं हम काली मिर्च, नींबू और सेंधा नमक का अगर आप सेवन करते हैं एक साथ तो आपको क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं। काली मिर्च, नींबू और नमक का मिश्रण एक साथ लेने से सर्दी और कफ से राहत मिल जाती है। इसके सेवन से खांसी में भी आराम मिलता है। इन तीनों का मिश्रण अगर गर्म पानी के साथ लिया जाए तो यह शरीर में गर्मी का उत्पादन करके नाक की नली में हुई सूजन को कम करेगा और बंद नाक को खोल देता है। इस मिश्रण में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो गले में पनप रहे बैक्टीरिया का नाश करके गले के दर्द से राहत दिलाता है। गाल ब्लैडर की पथरी को निकालने के लिए भी इन तीनों का सेवन लाभकारी होता है। इन तीनों के मिश्रण के साथ जैतून का तेल भी मिलाकर इसका सेवन करें। इसमें काफ़ी उच्च मात्रा में सिट्रिक एसिड होता है, जिसके प्रभाव से किडनी में मौजूद कैल्शियम और ऑक्सालेट की पथरी घुल जाती है। लेकिन इसको नियमित लेना होगा। ये ध्यान रखें कि जो भी औषधि आप लेते हैं उसको निरंतरता के साथ लेना चाहिए, क्योंकि ayurvedic औषधियाँ अपना कार्य थोड़ा स्लो करती हैं। स्लो नहीं कहेंगे, हम कहेंगे कि मतलब टाइम लेती हैं, इसीलिए इसमें घबराना नहीं चाहिए, बहुत जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। अगर आप पेशेंस रख के कुछ एक दिनों तक इनका इस्तेमाल करते हैं तो आप खुद ब खुद देखेंगे कि स्वस्थ हो जाएंगे। साथ ही वजन घटाने के लिए भी ये कारगर नुस्खा होता है। रोज़ सुबह खाली पेट गर्म पानी के साथ इस मिश्रण को लेने से शरीर का मेटाबॉलिज्म तेज होता है और वजन घटाने में मदद मिलती है। अगर आपके दांतों से खून आने की समस्या हो या दांत दर्द हो रहा हो तो नींबू नमक के साथ काली मिर्च को गर्म पानी में मिलाकर कुल्ला कीजिए, आपका दांत दर्द खत्म हो जाएगा। ऐसा करने से पायरिया भी ठीक होता है। इसके अलावा दांतों में अलग ही एक चमक आती है। नींबू के रस में थोड़ा नमक और काली मिर्च मिलाकर दांतों की मालिश करें और थोड़े समय के लिए छोड़ दें, फिर गर्म पानी से कुल्ला कर लें। मुंह से बदबू आने की समस्या भी इससे खत्म हो जाती है। अगर आपको बदहजमी या हाजमा खराब रहने की शिकायत हो तो कटे नींबू के आधे टुकड़े के बीज निकालकर काली मिर्च और काला नमक भरें। इसे तवे पर थोड़ा गर्म करके इसके बाद चूसें इसको। आपकी बदहजमी की शिकायत तुरंत दूर हो जाएगी। पेट में गैस की समस्या होने पर एक कप पानी में आधा नींबू का रस, आधा चम्मच पीसी हुई काली मिर्च और आधा चम्मच काला नमक मिलाकर आप पिएं। आप देखेंगे कि गैस आपके पेट से गायब हो जाएगा। ये तीनों मिश्रण आपके पेट में बढ़े हुए एसिड को कम कर देते हैं, इसीलिए आपको जब भी एसिडिटी का एहसास हो तो इसे लेना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि ये एसिडिटी का काल होता है। नींबू में पीसी हुई काली मिर्च एवं नमक छिड़क कर जरा सा गर्म करके चूसने से मलेरिया ज्वर में आराम मिलता है। अगर इस मिश्रण को शहद के साथ खाएं तो फ्लू पैदा करने वाले वायरस और रोगाणुओं की छुट्टी हो जाती है। इसके सेवन से रक्त के संचार में भी सुधार आता है। तो दोस्तों, अगर आप नींबू, काली मिर्च और पानी का प्रयोग करते हैं तो आप देखिए कितनी सारी बीमारियों को दूर भगा सकते हैं। नींबू, काली मिर्च और सेंधा नमक, अगर इसका मिश्रण आप लेते रहते हैं तो आपके शरीर से जितने भी विषैले पदार्थ हैं वो खुद ब खुद इसके सहारे बाहर निकल जाएंगे। और जब आपके शरीर से विषैले पदार्थ बाहर निकल जाते हैं तो आपके बीमार होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। इसके साथ साथ ये आपके इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से बाह्यतम जो भी रोगाणु कीड़े होते हैं या फिर जीवाणु होते हैं वो आप पर अटैक नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से आपकी सुरक्षा हो जाती है। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।